Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है th September 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के नए कार्यकारी अध्यक्ष कौन बने हैं। इसका करेक्ट आंसर था जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि अपेक्षा फर्नांडिस किस खेल से संबंधित है। इसका करेक्ट आंसर था स्विमिंग। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, लिज ट्रस किस देश की अगली प्रधानमंत्री के रूप में चुनी गई हैं? करेक्ट आंसर है यूके। डिटेल्स देख लो। तो लिज ट्रस यूके की प्रधानमंत्री बनने वाली तीसरी महिला होंगी। लिज ट्रस सत्तारूढ़ कंजर्वेटिव पार्टी की नेता और देश की अगली प्रधानमंत्री के रूप में चुनी गई हैं। उन्होंने बीस हजार से अधिक मतों से भारतीय मूल के ऋषि सुनक को हराया। देश वर्तमान में जीवन संकट, औद्योगिक अशांति और मंदी की लागत का सामना कर रहा है। नेक्स्ट देखो, डिवोर्स एंड डेमोक्रेसी नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है सौम्या सक्सेना। डिटेल्स देख लो। तो पुस्तक divorce and democracy a history of personal law in post independence India Bharat में पारिवारिक कानून, धर्म और लिंग राजनीति के बारे में बात करती है। यह पुस्तक कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के इतिहास संकाय में ब्रिटिश अकादमी की फेलो सौम्या सक्सेना द्वारा लिखी गई थी। पुस्तक तलाक के साथ भारतीय राज्य के कठिन संवाद के बारे में बात करती है, जो बड़े पैमाने पर धर्म के माध्यम से मेल खाता है। नेक्स्ट देखो, भारतीय नौवहन निगम लिमिटेड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है दिनेश कुमार त्यागी। डिटेल्स देख लो। तो कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने कप्तान दिनेश कुमार त्यागी को shipping corporation of India limited SCI के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त करने के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए हैं। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग द्वारा जारी एक कार्यालय आदेश के अनुसार नियुक्ति पद के कार्यभार ग्रहण की तारीख से या उनके सेवानिवृत्ति की तारीख तक या अगले आदेश तक जो भी पहले हो तक के लिए है। नेक्स्ट देखो, किस राज्य सरकार ने रूरल बैकयार्ड पिगरी स्कीम शुरू की है? करेक्ट आंसर है मेघालय। डिटेल्स देख लो। तो मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा ने री भोई जिले में राष्ट्रीय पशुधन मिशन के तहत ग्रामीण पिछवाड़े सुअर पालन योजना का शुभारंभ किया।
योजना के पहले चरण के तहत 6000 परिवारों को उन्नत किस्म के सुअर दिए जाएंगे। ग्रामीण पिछवाड़े सुअर पालन योजना को केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित किया जाएगा। यह योजना किसानों को आय का एक नियमित स्रोत प्रदान करने में भी मदद करेगी। राज्य सरकार मेघालय पिगरी मिशन क्रियान्वित कर रही है। सुअर प्रजनन केंद्र स्थापित करने के लिए सरकार इस मिशन के तहत जीरो परसेंट ब्याज के साथ ऋण प्रदान कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, World Health Summit for Pride of Homeopathy का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया था? करेक्ट आंसर है दुबई। डिटेल्स देख लो। तो पहला होम्योपैथी के गौरव के लिए विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन उनतीस अगस्त को आयोजित किया गया था। यह जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के कारण होने वाली बीमारियों के विषय के तहत आयोजित किया गया था। शिखर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य दुनिया भर में चिकित्सा, दवाओं और प्रथाओं की होम्योपैथिक प्रणाली को बढ़ावा देना है। शिखर सम्मेलन का आयोजन बर्नेट होम्योपैथी प्राइवेट लिमिटेड द्वारा किया गया। नेक्स्ट देखो, Netflix documentary Our Great National Parks के लिए एमी अवार्ड किसने जीता है? करेक्ट आंसर है बराक ओबामा। डिटेल्स देख लो। तो संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने Netflix documentary Our Great National Parks में उनके नरेशन के लिए एमी पुरस्कार जीता है। उनके पास पहले से ही दो ग्रैमी है और अब वह ईजीओटी के आधे रास्ते पर है। ईजीओटी का मतलब है एमी, ग्रैमी, ऑस्कर और टोनी, और ये सभी चार प्रमुख अमेरिकी मनोरंजन पुरस्कार जीतने की उपलब्धि है। नेक्स्ट देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिक्षक दिवस पर पीएम श्री योजना की घोषणा की। श्री का अर्थ क्या है? That is S H R I. Correct answer है schools for rising India. Details देख लो। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिक्षक दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री school for rising India PM Shri योजना की घोषणा की। इसके तहत देश भर में चौदह हजार पाँच सौ स्कूलों को विकसित व उन्नत किया जाएगा। ये सभी मॉडल स्कूल बनेंगे और इनमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति की पूरी भावना समाहित होगी। पीएम श्री स्कूलों में शिक्षा प्रदान करने का एक आधुनिक, परिवर्तनकारी और समग्र तरीका होगा। नेक्स्ट देखो, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस यानी इंटरनेशनल लिटरेसी डे कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है आठ सितंबर। डिटेल्स देख लो। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर साल आठ सितंबर को लोगों को साक्षरता के महत्व के बारे में जागरूक करने के लिए मनाया जाता है, जो निसंदेह सम्मान और मानव अधिकार का मामला है। इस वर्ष के लिए थीम है ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस। विश्व में शिक्षा के महत्व को दर्शाने और निरक्षरता को समाप्त करने के उद्देश्य से सत्रह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को यह निर्णय लिया गया कि प्रत्येक वर्ष आठ सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाएगा।
सन 1966 में पहला विश्व साक्षरता दिवस मनाया गया था और वर्ष 2009-2010 को संयुक्त राष्ट्र साक्षरता दशक घोषित किया गया। नेक्स्ट देखो, टीवी शंकर नारायणन का हाल ही में निधन हो गया। वह एक प्रसिद्ध डैश थे। करेक्ट आंसर है कर्नाटक गायक। डिटेल्स देख लो। तो कर्नाटक गायक टीवी शंकर नारायणन जो गायन और तकनीक की मदुराई मणि अय्यर शैली के मशाल वाहक माने जाते हैं, का हाल ही में निधन हो गया। वह 77 वर्ष के थे। उन्होंने 2003 में संगीत अकादमी का संगीत कलानिधि पुरस्कार जीता था। उसी वर्ष केंद्र ने उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया था। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। राजपथ के लिए कौन सा नया नाम प्रस्तावित किया गया है? करेक्ट आंसर है कर्तव्य पथ। डिटेल्स देख लो। तो मोदी सरकार ने गुलामी की याद दिलाने वाले एक और नाम को बदलने का बड़ा फैसला किया है। राजपथ अब कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा। सरकार ने ऐलान किया है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस के स्टैचू से राष्ट्रपति भवन तक की सड़क कर्तव्य पथ कहलाएगी। 15 अगस्त को अपने भाषण में प्रधानमंत्री मोदी ने गुलामी की सोच से मुक्ति का नारा दिया था। इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन, रायसीना हिल तक के मार्ग को राजपथ के नाम से जाना जाता है। हर साल यहाँ गणतंत्र दिवस पर भव्य परेड और झांकियां निकाली जाती हैं। ब्रिटिश काल में राजपथ को किंग्सवे कहा जाता था। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो लिज ट्रस यूके की अगली प्रधानमंत्री चुनी गई हैं। Divorce and democracy book Saumya Saxena ने लिखी है। Shipping corporation of India limited के न्यू चेयरमैन बने हैं Vinesh Kumar Tyagi. Rural backyard piggery scheme Meghalaya में शुरू की गई है। World health summit for pride of homeopathy Dubai में आयोजित किया गया था। Netflix documentary our great national parks के लिए बराक ओबामा ने एमी अवार्ड जीता है। पीएम श्री योजना में श्री की फुल फॉर्म है schools for rising India. International literacy day 8 September को मनाया जाता है। टीवी शंकर नारायणन का हाल ही में निधन हो गया। वे कर्नाटक वोकलिस्ट थे और राजपथ के लिए एक नया नाम कर्तव्य पथ प्रपोज किया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, थर्टी सिक्सवें राष्ट्रीय खेलों गुजरात का शुभंकर कौन सा है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं। इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see in my next session.